आम पन्ना, इस चिलचिलाती गर्मी में फ़ौरन से ठंडक देने वाला एक Healthy Drink. अस्सलामुअलैकुम, welcome to ZaykawithRuby। आज मैं आपके साथ ठंडा ठंडा आम पन्ना बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये रिफ्रेशिंग होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा मज़े का भी होता है, इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। इस चिलचिलाती गर्मी के एहसास को काफ़ी हद तक कम भी कर देता है और बहुत ही ईजिली बन के तैयार हो जाता है। आप इसे गर्मियों में ज़रूर बनाया कीजिए। रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। video अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आम पन्ना बनाना। ये मैंने तीन मीडियम साइज़ की कैरियाँ ली हैं। वेट में अगर इन्हें मेजर करें तो ये 250 ग्राम है, यानी कि 250 ग्राम है। इन्हें हम सबसे पहले एक पीलर की मदद से पील कर लेंगे। इनके ऊपर का जो छिलका होता है ना, उसे हमें छील लेना है। तो ये देखिए, मैंने सभी कैरियों को पील कर लिया है। तो अब एक नाइफ़ की मदद से इन्हें हमें रफली चॉप कर लेना है। इन्हें इस तरह से रफली चॉप कर लेने से ये बहुत ही ज़्यादा ईजिली कुक हो जाती हैं। इन्हें कुक करने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो ये देखिए, मैंने सभी कैरियों को रफली चॉप कर लिया है। तो अब चलते हैं इसे कुक करने की प्रोसेस की तरफ। इसे कुक करने के लिए मैंने एक छोटा बर्तन लिया है। इसमें हम रफली चॉप की हुई कैरियों को ऐड कर देंगे, साथ ही थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे। अब इसे लिड लगाकर मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लेंगे। इसे कुक होते हुए चार मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से कुक हो रही है। अब एक स्पैचुला से इसे ऐसे दबा दबा कर हमें थोड़ा सा मैश कर लेना है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडी हो रही है तो हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ और शुगर सिरप रेडी कर लेते हैं। शुगर सिरप रेडी करने के लिए मैंने एक सॉस पैन लिया है। इसमें हम सबसे पहले 250 ग्राम यानी वन कप चीनी का ऐड करेंगे। जितनी हमने कैरी ली है उसके अकॉर्डिंग ही हमें चीनी ऐड करनी है। अब इसमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे और गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर लगातार स्टिर करते हुए इसमें एक बॉयल आने देंगे, जिससे कि चीनी भी इसमें अच्छे से डिजॉल्व हो जाए और बर्तन के बॉटम से लगे भी नहीं। तो ये देखिए, इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है, चीनी भी इसमें अच्छे से डिजॉल्व हो गई है। अब हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे, जिससे ये पकते पकते थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए, एकदम शहद की तरह हो जाए। तो जब तक ये लो फ्लेम पर पक रही है तो हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो ये देखिए, हमारा कैरी पल्प अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसे ग्राइंड करने के लिए मैंने ग्राइंडिंग जार लिया है। इसमें सभी कैरी पल्प को ट्रांसफ़र कर लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करने के लिए मैंने कुछ पुदीने के पत्ते लिए हैं। वेट में मेजर करें तो ये 20 ग्राम है। ये बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा ताजगी से भरे होते हैं और बॉडी को बहुत ही ज़्यादा ठंडक देते हैं। इन्हें भी ऐड कर देंगे। ये मैंने वन टीस्पून काला नमक लिया है। ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन ये हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है आम पन्ना में, इसलिए मैं इसे ऐड कर रही हूँ। हाफ टी स्पून सफ़ेद नमक लिया है, रेगुलर नमक जो हमारे घर में यूज़ होता है, इसे भी ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून रोस्टेड ज़ीरा पाउडर लिया है, इसे भी ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर लिया है, इसे भी ऐड कर देंगे।
वन फोर्थ टी स्पून हरी इलायची का पाउडर है। सिंपली मैंने तीन इलायची को कूट कर उनका पाउडर तैयार कर लिया है, इसे भी ऐड कर देंगे। अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। ऑलरेडी कैरी पल्प में पानी मौजूद है, उससे ही ये बहुत अच्छे से ग्राइंड हो जाएगा। तो ये देखिए कितने अच्छे से ग्राइंड हो गया है, बिल्कुल चटनी की तरह। अब चलते हैं शुगर सिरप की तरफ। हमारा शुगर सिरप बिल्कुल रेडी हो गया है। मैं इसे चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए इसमें कोई भी तार नहीं बन रहा है, बिल्कुल शहद की तरह हो गया है। हमें इसी कंसिस्टेंसी का शुगर सिरप चाहिए था। अब इसमें ग्राइंड किए हुए सारे कैरी पल्प को ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चार से पाँच मिनट के लिए शुगर सिरप के साथ लो फ्लेम पर ही पकने देंगे, जिससे कि ये शुगर सिरप के साथ अच्छे से कंबाइन हो जाए और हमारा Aam Panna Concentrate रेडी हो जाए। ये देखिए इसे लो फ्लेम पर कुक होते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए अब ये अच्छे से ठंडा हो गया है तो हम इसे छान लेंगे। इसे स्ट्रेन करना बहुत ज़रूरी है। इसे स्ट्रेन करने के लिए मैंने एक स्ट्रेनर और एक बोल लिया है। इसमें हम सारे कॉन्सेंट्रेट को ऐड कर देंगे और स्पैचुला से अच्छे से घुमा घुमा कर इसे स्ट्रेन कर लेंगे। इस तरह से कैरी के जो भी रेशे वगैरह होंगे वो ऊपर ही रह जाएंगे। ये देखिए हमारा एकदम बढ़िया सा Aam Panna Concentrate बनके बिल्कुल तैयार है। आप इसे एक बॉटल में भर के फ्रीज में रख दें, ये पूरी गर्मी खराब नहीं होता है। बस जब भी आपका इसको पीने का दिल करे फ्रीज से निकालें और ठंडा पानी मिक्स करके पी लें। मैं आपको इसे सर्व करके भी दिखाती हूँ। इसे सर्व करने के लिए मैंने दो कांच के ग्लास लिए हैं। इसमें हम सबसे पहले बर्फ ऐड कर देंगे, दोनों में ही ऐड करनी है। ये जितना ज़्यादा ठंडा होगा उतना ही पीने में मज़ेदार लगता है। उसके साथ ही दो चम्मच Aam Panna Concentrate के भी इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही इसमें ठंडा ठंडा पानी ऐड कर देंगे। इसे एक चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे मिक्स करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कॉन्सेंट्रेट गाढ़ा होता है, वो ठंडे पानी की वजह से नीचे जम जाता है। ये देखिए हमारा एकदम बढ़िया सा ठंडा ठंडा आम पन्ना बन के बिल्कुल तैयार है। मैंने इसमें दो चार पुदीने के पत्ते भी ऊपर से गार्निश कर दिए हैं, जिससे ये और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। मैं आपको इसे पास से भी दिखाती हूँ, देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है और पीने में तो मज़ेदार है ही। आप मेरे इस आम पन्ना को एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये आम पन्ना बनाने का मेथड कैसा लगा। अगर आपको मेरा ये आम पन्ना बनाने का मेथड पसंद आया हो तो please like, comment, share and subscribe to my channel. तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।